जय हिंद। आज की वीडियो एक ऐसी कहानी पर है जो आप सबके दिल को छू जाएगी। मैं जानता हूं आपने ऐसी मिलती जुलती कई कहानियां देखी होंगी और सुनी भी होंगी, पर यह कहानी सबसे हटकर है और मैं आशा करता हूं मेरी वीडियो को पूरा देखेंगे। आप सभी को पता है कि जब से कोरोना महामारी आई है तब से एजुकेशन पे एक बहुत बड़ा असर पड़ा है, चाहे वो नर्सरी क्लास हो या कॉलेजेस हो, सबकी एजुकेशन आजकल घर से चल रही है। ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं जिनके लिए स्मार्टफोन चाहिए, और जो अच्छे घर के मतलब जो ज़्यादा अच्छा अफोर्ड कर सकते हैं वो अपने बच्चों को टैबलेट दे रहे हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि भारत में ऐसे भी लोग हो सकते हैं जिनके पास स्मार्टफोन खरीदने के भी पैसे नहीं? अपने अपने एसी रूम्स में बैठकर आराम से कह देना कि स्मार्टफोन तो एक रिक्शे वाले के पास भी होता है, ये तो बहुत सस्ता है और कोई भी खरीद सकता है। लेकिन आप सबको ये जानना ज़रूरी है कि आज भी ऐसे लोग हैं, वो इतने गरीब हैं कि वो एक स्मार्टफोन भी अफोर्ड नहीं कर सकते। और ये कितना ही दुखद है। दुखद इसीलिए है कि जो सरकारी स्कूलों में बच्चे पढ़ते थे, जिनको सरकारी स्कूल में एक टाइम का खाना भी मिलता था, आज वो इन सब से वंचित हो गए। और ऊपर से जो बच्चे पढ़ाई करना चाहते हैं उनके ऊपर कितना बड़ा दबाव आ गया, क्योंकि कई ऐसे परिवार हैं जो स्मार्टफोन को अफोर्ड नहीं कर सकते। ऐसी ही एक कहानी है रांची की। रांची की तुलसी कुमारी, एक 11 साल की लड़की जो पढ़ना चाहती है, जिसका ड्रीम है अच्छी तरह पढ़ाई करके बहुत एक अच्छे पोस्ट पर जाना। लेकिन जब उसके माँ-बाप बहुत कोशिशें और जतन करने के बाद भी उसको एक स्मार्टफोन नहीं दिला पाते, क्योंकि उसकी सारी एजुकेशन इस वक्त स्मार्टफोन पे चल रही है, तो उसको जो आखिरी रास्ता सूझा वो यही था कि वो फुटपाथ पर आम बेचना उसने शुरू कर दिया, ताकि जो भी पैसे बने उससे वो एक स्मार्टफोन खरीद सके। 11 साल की छोटी सी बच्ची जब आम बेच रही थी तो वहां के गुजरने वाले एक युवक ने उसका वीडियो बनाया और वो पोस्ट कर दिया।
और उस वीडियो के दौरान जब उस युवक ने उस लड़की से पूछा कि आप इतनी छोटी सी उम्र में आम बेच रहे हो, क्या आपको प्रॉब्लम है? तो उसका जवाब ये था कि मैं पढ़ना चाहती हूँ, लेकिन मेरे पास स्मार्टफोन खरीदने के पैसे नहीं। अब ये सोचिए कि ये वर्ड्स ही आप सबको कितना मतलब झंझोड़ देते हैं। और भगवान आपके साथ है ये प्रूव करता है, क्योंकि जब वो वीडियो एक Mumbai की एक कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने देखी, उनका नाम, जो उस कंपनी का नाम है वैल्यूएबल एडुटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड, तो उन्होंने तुरंत उसके, उस 11 साल की लड़की जो रांची की है उसको फ़ोन किया, उसके पिताजी को, और उनको बोला कि हम उनके एक दर्जन आम खरीदेंगे एक लाख बीस हज़ार में, हम एक आम का दस हज़ार रुपये देंगे। और उन्होंने वो आम खरीदे और वो सारे पैसे उनके पिताजी के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए। और आज उस 11 साल की तुलसी कुमारी के पास स्मार्टफोन है और वो बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रही है। कितनी खुशी है उसके हाथ में स्मार्टफोन आने की। वो इसलिए नहीं कि स्मार्टफोन में उसको वीडियोस देखनी है, गेम्स खेलने, इसलिए कि वो पढ़ सके। मिडिल क्लास के हमारे, हम जैसे या हमसे जो ऊपर लोग हैं, वो अपने बच्चों को स्मार्टफोन देते हैं गेम्स खेलने के लिए या अलग-अलग तरह की वीडियोस देखने के लिए। पर ऐसे भी बच्चे हैं जो सिर्फ पढ़ाई करना चाहते हैं और स्मार्टफोन उनके लिए ज़रूरी था। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई क्योंकि ये, ये घटना मुझे बहुत ही मतलब मेरे दिल को छू गई और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी इस घटना को अपने व्यूवर्स से साझा करूं। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इतने एलिजिबल या आप इतने, आ, इतने सेटल्ड हैं कि आप किसी गरीब की मदद कर सकते हैं तो प्लीज़ करिए। इससे बड़ा पुण्य कभी नहीं मिलेगा, खासकर इस महामारी में। मैं आशा करता हूं आप मेरी वीडियो को पूरा देखेंगे और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।